फेस्टिव सीजन स्टार्ट होने वाला है फ्रेंड्स, तो फेस्टिव सीजन में जो है क्लीनिंग का काम बहुत बढ़ जाता है और फ्रेंड्स घर के काम इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि हमें वक्त ही नहीं मिल पाता। तो फ्रेंड्स आज आपकी क्लीनिंग को आसान करने के लिए मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा चमत्कारी पाउडर जिसे लगाते ही आपके सभी तरह के बर्तन जो है पूरी तरह से चमचमा उठेंगे और बिना रगड़े, बिना मेहनत के और बिना किसी झंझट के। आपको कोई केमिकल भी यूज नहीं करना पड़ेगा, बल्कि घर की ही चीज़ों से आप इस पाउडर को तैयार करके रख सकते हैं। और जब भी आपको बर्तनों को क्लीन करना हो तो थोड़ा सा पाउडर ले लें और बर्तनों को कर ले क्लीन। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिए हैं पूजा के बर्तन। ये पूरी तरह से काले और भद्दे पड़ चुके हैं फ्रेंड्स। स्पेशली जो तांबा के बर्तन होते हैं ना, वो कुछ दिनों में अपने आप ही भद्दे पड़ने लगते हैं और काले काले दाग इनके ऊपर आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स इनकी क्लीनिंग हमें टाइम टू टाइम करनी ही पड़ती है, क्योंकि पूजा में भी मन तभी लगता है जब बर्तन पूरी तरह से चमचमाते रहें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने अपने तांबा पीतल के सभी बर्तनों को ले लिया है और इनके ऊपर मैं इस पाउडर को लगाती जा रही हूँ। और फ्रेंड्स लगाते ही हम इसे, मैं आपको इसे क्लीन करके दिखाऊंगी। आपको इसे बहुत ज़्यादा टाइम के लिए छोड़ना भी नहीं है, बल्कि साथ के साथ ही आपके बर्तन जो है पूरी तरह से क्लीन हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स इससे आप स्टील के बर्तन भी साफ़ कर सकते हैं, तांबा पीतल के भी साफ़ करते हैं, किसी भी तरह के बर्तन आप इससे साफ़ कर सकते हैं। हाँ, मैंने चांदी के बर्तनों पर इसे इस्तेमाल करके नहीं देखा है तो उसके बारे में मुझे नहीं पता। तो फ्रेंड्स मैंने सारे बर्तनों के ऊपर इसे अच्छी तरह से लगा लिया है और अब मैं हल्का हल्का सा इसे रब करती जाऊंगी। इसी से ही हमारे बर्तनों की चमक जो है पूरी तरह से वापस आ जाएगी और हमारे बर्तन बिल्कुल नए के जैसे चमचमा जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे हल्का हल्का सा रब करती जाऊंगी। इस पाउडर से आप किसी भी तरह के बर्तन जो है क्लीन कर सकते हैं, आपके बर्तन पूरी तरह से चमचमा उठेंगे। फ्रेंड्स मेरा तरीका अगर आपको अच्छा लगे और वीडियो पसंद आए और आपको लगे कि वीडियो में कुछ भी आपके लिए यूजफुल रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल कुक विद Manvi को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स जानकारी आपको कैसी लगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जितने भी बर्तन हैं ना उन्हें मैं इस तरह से कर लूँगी क्लीन। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स फेस्टिव सीजन में क्लीनिंग का काम इतना ज़्यादा होता है कि समझ नहीं आता कौन सा काम पहले करें और कौन सा बाद में। तो फ्रेंड्स अगर आप कुछ काम पहले ही कर देंगे तो उस टाइम पे आपका काम जो है बहुत आसान हो जाएगा। तो इस पाउडर को आप बनाकर एक बार घर में रख लें और जब भी आप क्लीन करें तो फटाफट से आपके बर्तन जो है क्लीन हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको इन्हें धो के भी दिखाऊंगी। तो बर्तनों के ऊपर जितने भी काले काले दाग धब्बे जो भी लगे थे ना, सब पूरी तरह से हो जाएंगे साफ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से हमारे बर्तन हो चुके हैं साफ, जबकि मैंने किसी भी तरह के केमिकल का इनके ऊपर यूज नहीं किया है।
और बिना खर्चे के हमारे बर्तन जो है पूरी तरह से चमचमा उठे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे बर्तनों को मैं आपको धो के दिखाती हूँ। चाहे आपके बर्तन तांबा, पीतल, स्टील किसी भी धातु के बने हों, पूरी तरह से चमचमा उठेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्टील वाला डब्बा भी मैं आपको धो के दिखाती हूँ जो काफ़ी गंदा था, ये भी पूरी तरह से चमचमा उठा है। और बर्तनों की चमक तो आप देख ही सकते हैं कितने चमचमा रहे हैं जो हमारे बर्तन काले पड़ चुके थे। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे बर्तन पूरी तरह से हो चुके हैं क्लीन। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस पाउडर को बनाना। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने इसके लिए लिया है यहाँ पर एक कटोरी जितना गेहूं का आटा और उसके बाद दूसरी चीज़ है ड्राई मैंगो यानी अमचूर पाउडर। फिर मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी जितना वॉशिंग पाउडर और एक कटोरी मैंने यहाँ पर लिया है खाने का सोडा। और फ्रेंड्स, जो अगली चीज़ मैंने यहाँ पर ली है वो है नींबू सत। बिल्कुल आसानी से आपको किराना की दुकान पे मिल जाएगा, तो आप इसे वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। सारी चीज़ों को मैंने डाल लिया है मिक्सी में। वैसे मिक्सी में डालने की कोई ख़ास ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन मैंने इसलिए डाला है ताकि सब चीज़ें आसानी से मिक्स हो जाएं। आप चाहें तो इन्हें किसी बड़े बर्तन में डाल के भी अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ें हो चुकी हैं अच्छी तरह से मिक्स। और फ्रेंड्स, अब हमें इसे करना है स्टोर। इसे स्टोर हमें इस तरह से करना है कि इस पाउडर को हवा नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि हमने इसमें खाने के सोडे का यूज किया है, तो अगर उसे हवा लगेगी तो फिर पाउडर उतनी अच्छी तरह से वर्क नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने इसे एक एयर टाइट कंटेनर में डाल दिया है और मैं इसे बंद करके रख दूंगी और जब भी ज़रूरत होगी फटाफट से हम इस पाउडर का इस्तेमाल कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, यहाँ पर आप चाहें तो इस पाउडर के में सिरके यानी वाइट विनेगर का यूज भी कर सकते हैं। अगर सिरका ना हो तो फिर आप पानी का यूज भी कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया वर्क करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही एक और वीडियो के साथ। Okay friends, bye bye.